साथियों क्या आपको पता है बंद गार्डन का नाम बंद गार्डन क्यों पड़ा साथियों यहाँ पे काफी पहले से एक बंधारा मौझूद था यानि की स्मॉल डैन और अंग्रेज यहाँ के पास मौझूद गार्डन को बंद गार्डन कहके पुकारने लगे इसके चलते इस पूरे एरिया का नाम बंद गार्डेन पड़ गया, बंद गार्डेन को चीमा गार्डेन से जोड़े जाने के लिए एक ब्रिज बनाया गया, जिसे 1867 में कैप्टेन रॉबर्ट S. Ceylon ने बनाया और इसका कुल कॉस्ट 2 लैक रुपीज आया, उस समय साथियो मुंबई, बॉंबे कहा जाता था, और वहां के गवर्नर थे, विलियम, रॉबर्ट, वेसे, फिट्ज, गेराल्ड, और इनी के नाम पे इस ब्रिज का नाम रख दिया गया, फिट्ज, गेराल्ड ब्रिज, पूने काया साथियों पहला इस पैंडरल आर्क ब्रिज है, 2012 में इस ब्रिज को बंद कर दिया गया, लेकिन 2013 में इसे गिराय जाने का प्लान था, लेकिन एतिहासिक ब्रिज होने के नाते, इसे अट्रेक्शन के रूप में संदच्छित कर लिया गया, और आज भी आप इसे देख पाते हैं, यदि पसंद आया है, तो लाइक सेर करने के अपने चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें